आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे कैनरा बैंक के बारे में और क्या ये फिर से 80 के भाव पे दिख सकता है, पूरा विश्लेषण करेंगे क्यों कह रहे हैं दिख सकता है और आपको as a retail investor short term trading के हिसाब से क्या करना चाहिए इसमें। आइए चलकर विश्लेषण करते हैं कैनरा बैंक का। सबसे पहले आपको बता दें, देखिए दोस्तों, बैंकिंग सेक्टर इन जनरल थोड़ा सा ओवरबोर्ड जोन में था, तो वहां से करेक्शन लाजमी था और ऊपर से उसके ऊपर जो कोविड का जो नया सिम्टम प्राप्त हुआ है यूके में और जिसकी वजह से यूके को पूरे वर्ल्ड से आइसोलेट कर दिया गया है। अब ये नहीं पता है कि कहां-कहां उस कंट्री, किस किस कंट्री में ये नया वायरेंट अवेलेबल है वायरस का, क्योंकि लग रहा है कि ये कोरोना वायरस इतनी जल्दी से जाने वाला नहीं है, अपने आप को रूप बदल बदल कर लेके आ रहा है, नए नए वर्जन में आ रहा है, जिसकी वजह से स्टॉक मार्केट में लग रहा है फिर से करेक्शन आने की उम्मीद हो सकती है। आइए चलकर सबसे पहले देखते हैं हम इंट्राडे का चार्ट। अगर कैनरा बैंक का इंट्राडे का चार्ट देखें तो देखिए आपको अपॉर्चुनिटी मिली थी। आप ये मत कहिएगा जब हमने पुराना वीडियो डाला था कि आप इसमें से एग्जिट कीजिए, कल आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली थी। इनफैक्ट भाव जो है 116 तक चला गया था दोस्तों। ये सही टाइम था आपको, अगर अभी तक नहीं निकले थे तो निकलने के लिए। अब आपको दोबारा 116 का भाव नहीं दिखाई देगा। हमारे एनालिसिस के हिसाब से ये भाव अब आपको 80 की तरफ को लेके चलेगा। समझिए जरा इसका इंट्राडे का चार्ट को आपको समझाते हैं थोड़ा डिटेल में, क्यों कह रहे हैं और कैसे हो रहा है। देखिए जनता को बेवकूफ बनाने के लिए कैसे काम करते हैं ऑपरेटर्स। मॉर्निंग में पॉजिटिव खोला और दिखाया कि नीचे गिरेगा और वहां से लोगों को फिर एक बार यकीन दिलाया कि नहीं मार्केट सब सही है, तुम लोग बने रहो। और ये एक डेड कैट बाउंस की परफेक्ट सिनेरियो होता है, जब एक दिन पहले मार्केट खूब तकड़े से गिरे और उसके बाद में थोड़ा सा रिएक्शन करके नीचे को आए, तो इससे मार्केट में आपको संभलने की जरूरत है। As per few of the brokerage house information जो हमारे साथ कनेक्ट है उनके अकॉर्डिंगली यहां पर रिटेल इन्वेस्टर्स ने मोर देन 90% की लॉन्ग पोजीशन बनाई हुई है। अब आप समझ सकते हैं अगर रिटेल इन्वेस्टर एक तरफा होते हैं तो वहां पर ज्यादा चांस ये होता है कि मार्केट में करेक्शन आएगा ही आएगा। लॉन्ग पोजीशन बहुत खतरनाक है अगर रिटेल इन्वेस्टर इतनी तगड़ी तरह से लॉन्ग पोजीशन होते हैं किसी भी स्टॉक में। यहीं पर अगर आप हमारे फेवरेट इंडिकेटर एलिगेटर इंडिकेटर के बारे में बात करें तो देखिए कल और आज दोनों दिन 105 का जो क्रिटिकल लेवल है वो उन्होंने टच किया और बाउंस किया है। दो बार ऐसे बाउंस हुआ है, अगली बार उम्मीद नहीं है कि ये बचेगा। 105 का लेवल टूटते के साथ ही जो नेक्स्ट की सपोर्ट लेवल बचेगा वो रहेगा 80 के आसपास का आपका। तो इस बात का ध्यान रखिए, यहां से नीचे का करेक्शन थोड़ा लंबा है। आरएसआई ये भी ऊपर था, देखिए समझिए दोस्तों इस बात को, और इसने तो पहले ही आरएसआई को ओवरबोर्ड जोन में बता दिया था। यहां से 128, 130 तक का लेवल बनाया इसने आरएसआई का और उससे फिर नीचे गया कंटिन्यूअसली, अभी 115 के लेवल पर ट्रेड कर रहा है। आज उम्मीद है जैसे एसजीएक्स निफ्टी सजेस्ट कर रहा है कि नेगेटिव खुलेगा, तो ये यहां पर भी नेगेटिव खुल के इसका Price शायद 103 के आसपास दिखाई देगा।
अब चलते हैं एक और पैरामीटर पर जो हमारा फेवरेट इंडिकेटर है, जो बताता है कि कहां पर आपको सपोर्ट दिख सकता है। फिबोनाची आर्च रिट्रेसमेंट एक बहुत बढ़िया इंडिकेटर है जो आपको बता देगा कि आपको क्या करना है। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट करेंगे, पहले हम एक चाय का प्याले लेते हैं। तो ध्यान रखिए दोस्तों, कोविड का बहुत प्रॉब्लम है, तो आप काढ़ा अपने घर में जरूर पीते रहिए। अदरक, चाय, तुलसी, <clears throat> साथ ही साथ में काले मिर्च, लौंग, इन सब का सेवन कीजिए, आपको अंदरूनी ताकत मिलेगी। और अगर आप चाहें तो च्यवनप्राश और ये सब चीजें खा सकते हैं, जिस जिसका भी आपको अच्छा लगता है। अगर हम इसके तीन सपोर्ट लेवल की बात करें, पहला सपोर्ट ऑलरेडी टूट चुका है 122 का, दूसरा सपोर्ट 115 का, वो भी टूट चुका है, और आज जहां तक उम्मीद है 108 का लेवल भी क्लोजिंग बेसिस पर टूटेगा। तो ये एक समझने वाली बात है कि आगे अगर ये लेवल टूटता है तो जो नेक्स्ट सपोर्ट बनता है वो यहां पर करीब करीब 76 के आसपास, 78 के आसपास बनता है। तो हमारी उम्मीद से अब मार्केट में करेक्शन की तरफ को आ रहा है। कल का एक परफेक्ट एग्जांपल है डेड कैट बाउंस जिसको कहते हैं, ये यहां से मार्केट नीचे गिरने की उम्मीद है। एसजीएक्स निफ्टी ऑलरेडी 90 पॉइंट गिर के बता रहा है निफ्टी के लिए, तो कोई छोटी करेक्शन नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब अगर हम आगे चलकर बात करें इस वीडियो के बारे में, आगे आगे की क्या इंफॉर्मेशन हमारे पास में, देखिए जो तीन की में फैक्टर है, मार्जिन कॉल ट्रिगर हुई थी एनएससी ग्लिच की वजह से, वहां पर क्लियरिंग नहीं आ पाई थी, तो इसलिए ब्रोकर हाउसेज ने अपनी मार्जिन कॉल ट्रिगर हो गई, सिस्टम ने ऑटोमेटिक सिस्टम ट्रिगर हुआ मंडे के, इसलिए बहुत बड़ा करेक्शन आया था। पर यह सब कहने वाली बात होती है, लोग जहां पर लॉन्ग होंगे वहां पर अपना प्रोटेक्शन मनी आपको रखना होता है। प्रॉफिट बुकिंग भी देखी जा रही है वेरियस काउंटर्स में, तो इसलिए कैनरा बैंक में आपको सतर्क किया जा रहा है, प्लीज अपना प्रॉफिट बुक कर दीजिए। यूके मार्केट का सेल ऑफ चल रहा है और यूरोपियन मार्केट में भी काफी नमी आ रही हुई है। हमारे हिसाब से आज भी मार्जिन कॉल ट्रिगर होंगी, क्योंकि कुछ लोग जो बच गए थे पिछले टाइम पे मार्जिन कॉल के लिए, उनकी मार्जिन कॉल आज ट्रिगर होने की उम्मीद है। तो technically negative direction, downward direction है, प्रॉफिट बुक कीजिए। चाहें तो आप कुछ बैंकिंग सेक्टर्स को निफ्टी या फिर बैंक निफ्टी को शॉर्ट भी कर सकते हैं। Please consult your financial advisor before investing in trading. Conclusion की दृष्टि से सिंपल आंसर है आपके लिए दोस्तों, अपना पैसा बचाइए, पैसा बचाना सबसे ज्यादा जरूरी है। सही टाइम पर सही लेवल पर खरीदिएगा कैनरा बैंक, अभी इस लेवल पर खरीदने की जरूरत नहीं है। हम निफ्टी और बैंक निफ्टी की active intraday trade service provide करते हैं, आप चाहे तो उसको यूज कर सकते हैं। चार वीडियो प्रस्तुत हैं। जय हिंद, जय भारत, आपका दिन मंगलमय हो। Bye bye.